कांग्रेस नेता राहुल गांधी के विदेश दौरे को लेकर लगातार सियासी हमला जारी है और इस बीच भारतीय जनता पार्टी के सांसद सीपी जोशी ने राहुल गांधी के पासपोर्ट को रद्द करने की मांग की है। इसके लिए उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र भी लिखा। उन्होंने अपने पत्र में यह आरोप लगाया है कि राहुल गांधी देश विरोधी ताकतों के हाथों खेल रहे हैं। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि राहुल गांधी जैसे किसी व्यक्ति का नेता विपक्ष के पद पर रहना देश की सुरक्षा के लिए खतरा है। सीपी जोशी ने पत्र में लिखा, विदेश की धरती पर राहुल गांधी जी के लिए बयान किसी भी तरह से एक जिम्मेदार भारतीय नागरिक के तौर पर सही नहीं। राहुल गांधी जी के बयान राजनीतिक नहीं, बल्कि विशुद्ध तौर पर देश विरोधी गतिविधियों के दायरे में आते हैं, जो उनके आचरण को संदिग्ध बनाता है। अपने पत्र में सीपी जोशी ने आगे लिखा, दशकों तक आतंकवाद की मार झेल चुके सिख समुदाय को लेकर ये बयान देना कि भारत में उन्हें पगड़ी सहित अपनी दूसरे पवित्र पहचानों की छूट नहीं है, एक निकृष्टम मिसाल है। ज़ाहिर है, वे कनाडा और अमेरिका में खालिस्तानी अलगाववादियों के एजेंडे को मज़बूत करना चाहते हैं। सीपी जोशी ने पत्र में लिखा, बतौर नेता विपक्ष राहुल अपने देश के उद्योगपतियों के नाम लेकर उनके खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। क्या पूरी दुनिया में कोई एक भी ऐसी मिसाल है जो कोई पक्ष या विपक्ष का नेता दूसरे देश में जाकर अपने देश के उद्योगपतियों के खिलाफ बयानबाजी करता दिखा? आखिर राहुल जी के इस बयान के पीछे क्या मंशा है? इतना ही नहीं, विदेशी कंपनियों जो बिना सिर पैर के भारतीय कंपनियों को अपनाना निशाना बनाती है और बड़े पैमाने पर आर्थिक नुकसान भी पहुँचा चुकी है। राहुल उन कंपनियों या संस्थाओं से जुड़े लोगों के साथ बैठक करते हैं, क्या ये देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुँचाने की कोशिश नहीं मानी जाएगी? वहीं तमिलनाडु के चेन्नई में एक बीजेपी नेता ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के खिलाफ अलग अलग जिलों के तीस थानों में शिकायत दर्ज कराई है। बीजेपी नेता डॉक्टर वेंकटेश मौर्य की ओर से यह शिकायत राहुल के अमेरिकी दौरे के दौरान आरक्षण को लेकर दिए गए बयान के खिलाफ दर्ज कराया, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर बीजेपी सत्ता में आई तो वो एससी, एसटी और ओबीसी आरक्षण को खत्म कर देगी। वहीं एनआई की एक रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी नेता वेंकटेश मौर्य ने कहा कि एक नेता प्रतिपक्ष और सांसद होने के नाते राहुल गांधी को देश से बाहर इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। वह देश के अंदर कुछ भी बोल सकते हैं। विदेश में उन्होंने भारत की सरकार, एससी, एसटी और ओबीसी के संबंध में दुष्प्रचार किया। उन्होंने आगे कहा कि हमने पुलिस में राहुल गांधी के खिलाफ शिकायत देते हुए उनके खिलाफ देश विरोधी धाराओं के तहत केस दर्ज करने की मांग की। जरूरत पड़ने पर उन्हें गिरफ़्तार भी किया जाना चाहिए। हम स्पीकर से भी मांग करते हैं कि उनकी संसद सदस्यता रद्द की जानी चाहिए। हम तीस सितंबर को चेन्नई में उनके खिलाफ प्रदर्शन भी करेंगे और उनको अपने बयानों को लेकर माफ़ी मांगनी चाहिए। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news.